ओम परमात्मने नमः। नमस्कार मित्रों, YouTube पर आप नए आए हैं तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। आज से हम बारह लग्नों के कौन कौन से ग्रह शुभ और अशुभ फल उत्पन्न करते हैं, इस विषय में हम क्रमवार विवेचन करेंगे। यह विवेचन पाराशर जी के नियमों के अनुसार ही होगा और कहीं पर विरोधाभास आता है तो उसे भी दूर हो सकेगा, वह भी दूर हो सकेगा। आज हम प्रथम लग्न की मेष लग्न का विवेचन करेंगे। मेरे साथ आप भी इन श्लोकों का वाचन करेंगे। मंद सौम्य सिताः पापा शुभौ गुरुदिवाकरौ न शुभं योगमात्रेण प्रभवेच्छनिजीवयोः। परतन्त्रेण जीवस्य पापत्वमपि सिद्ध्यति। कविः साक्षान्निहन्ता स्यान् मारकत्वेन लक्षितः। मंदादयो निहन्तारो भवेयुः पापिनो गृहाः। शुभाशुभफलान्येवं ज्ञातव्यानि क्रियोद्भवे। तो अभी यह मेष लग्न के लिए यह तीन श्लोक प्रायः ग्रंथों में हमें मिलते हैं। तो हम यह तीन श्लोक क्या कहते हैं मेष लग्न के विषय में? तो कहते हैं मंद सौम्य सिताह पापा। मेष लग्न हो तो शनि, बुध और शुक्र अशुभ फल देते हैं। मेष लग्न हो तो शनि, बुध और शुक्र अशुभ फल देते हैं। गुरु और सूर्य शुभ फल देते हैं। गुरु और सूर्य शुभ फल देते हैं। शनि गुरु का योग शुभ फलदायक नहीं हो, होता। यहाँ पे शनि और गुरु का योग शुभ फलदायक नहीं होता, परंतु उतने से गुरु का अशुभत्व भी सिद्ध होता है।
गुरु मारक स्थान का अधिपति होने के कारण उसके मारक होना चाहिए, परंतु केवल इतने ही कारण पर से वह मारक नहीं बनता। शनि आदि करके पाप ग्रह मारक बनते हैं। इस प्रकार मेष लग्न में जातक को शुभ और अशुभ योग होते हैं। यह ज्ञाताओं ने जानना चाहिए, यह ज्ञाताओं को जानना चाहिए। मेष लग्न में शनि दसमेश और एकादशी स्थानों का, बुध तृतीय और षष्ठ स्थानों का और शुक्र द्वितीय और सप्तम स्थानों का अधिपति होता है। तृतीय, षष्ठ, अष्ट, एकादश, द्वादश, इन स्थानों के अधिपति अशुभ फल देते हैं। ऐसा पूर्व में या ऐसा पाराशरी जी का मत है। शुभ ग्रह केंद्रों में हो तो शुभ फल नहीं देते। इसी प्रकार मेष लग्न में लग्न स्वामी मंगल है और बुध, शुक्र तथा शनि उसके मित्र भी नहीं है। इस कारण से बुध, शुक्र और शनि अशुभ होते हैं और अशुभ फल प्रदान करते हैं। सूर्य पंचम स्थान का, जो कि त्रिकोण स्थान है, वहां का स्वामी है। गुरु नवम और द्वादश स्थानों का स्वामी है। सूर्य और गुरु दोनों ही लग्न स्वामी मंगल के मित्र है और वे यानी मकर और कुंभ राशियों का जो स्वामी शनि है, अर्थात दोनों शुभ योग कारक स्थानों का मालिक होने से प्रचंड राजयोग कारक होता है, ऐसा अनुभव है। लेकिन इस प्रकार का राजयोग करने वाला शनि किसी भी पाप ग्रह से युक्त दृष्ट अथवा शुभ स्थानों में नहीं होना चाहिए। यहाँ पर एकादश भाव का स्वामी होने से भी कुछ राजयोग भंग जरूर करता है शनि, क्योंकि पाराशर जी ने राजयोग अध्याय के लास्ट का श्लोक में कह दिया, धर्म कर्मादि नेतारो रंध्र लाभाधिपो यदि तयो संबंध मात्रेण न योगं लभते नर, कि उस स्थान का स्वामी होने से, अष्टम और एकादश भाव के स्वामी होने से ही कोई भी ग्रह अगर राजयोग बनाता है तो वह राजयोग नहीं बनता है, वह राजयोग का फल उस जातक को नहीं मिल पाता है। ऐसे ही यह गुरु द्वादश भाव का स्वामी है, किंतु लग्नेश का मित्र है और द्वादश भाव का स्वामी होने से कहा है पाराशर जी ने, लग्नाद वे द्वितीय सौ परेशान साहचर्यतः स्थानांतरानुगुण्येन भवतः फलदायको।
त्रिकोण का स्वामी भी है, इसलिए यह शुभ हो जाता है। अब कहते हैं वह अकेला और शुभ दृष्ट ऐसा होने पर शनि उसके परमोच्च प्रकार के फल मिलते हैं। अगर अच्छा हो, अच्छे स्थान में उच्च का बैठा हुआ हो तो अच्छा फल मिल जाता है, अन्यथा उसके वैभव कारक फलों में न्यूनता रहती है, क्योंकि वो एकादश भाव का स्वामी हो गया। शनि अकेला रहने की अपेक्षा अन्य शुभ ग्रह के साथ यदि संबंध करता हो तो वह अति उत्कृष्ट होते हैं। क्यों? यहाँ पर कहा शुभो दिवाकरौ, शनि दिवाकरौ, इस पाठांतर को स्वीकार किया जाए, पर यह नहीं है, यहाँ पर गुरु दिवाकरौ है, गुरु और सूर्य। कहीं पर शनि दिवाकरौ का आया है। अगर इसको स्वीकार किया जाए तो इन दोनों का योग भी शुभ बन सकता है। अब मेष लग्न में कौन कौन से योग है जो सफल हो जाते हैं और अच्छे फल देते हैं? जैसे सूर्य और मंगल। सूर्य यहाँ पर पंचम भाव का स्वामी है और मंगल यहाँ पर लग्न का स्वामी है। सूर्य त्रिकोणेश है, मंगल केंद्रेश है, केंद्र का स्वामी, लग्न का स्वामी है। पाराशर जी ने कहा है केंद्र त्रिकोण पतय संबंधेन परस्परम इतरैः अप्रसक्ता सेद विशेष फलदायका। अगर यहाँ पर सूर्य के साथ में मंगल अस्त भी हो जाता है तो भी वह राजयोग कारक है, क्योंकि कहा है केंद्र त्रिकोण नेतारौ दोषयुक्ता वपि स्वयं संबंध मात्राद बलिनो भवेताम योग कारकौ। अगर मंगल अस्त है फिर भी योग कारक होगा। क्यों होगा? क्योंकि इनका संबंध ही बली हो जाता है। लग्नेश और पंचमेश का संबंध राजयोग कारक हो जाता है। ऐसे ही सूर्य और चंद्रमा, ऐसे ही सूर्य और चंद्रमा का फल भी राजयोग कारक हो जाता है, क्योंकि चंद्रमा चतुर्थेश है। और यहाँ पे ध्यान देने योग्य यह बात है कि चंद्रमा यहाँ पर शुभ हुआ तो नहीं होगा, क्योंकि वह एकादश भाव में बैठ कर के संबंध करे सूर्य से तो यह राजयोग फल नहीं मिल पाएगा, क्योंकि यह शुभ हो जाएगा और केंद्रों के स्वामी शुभ होने से अच्छा फल नहीं देते हैं। हाँ, यह दोष भी मिट सकता है, कहीं पर कहा है दोष मिट जाएगा, क्योंकि दोष युक्त होने पर भी केंद्र त्रिकोण के स्वामियों का संबंध होना तो राजयोग कारक ही है।
साथ में हो, अमावस्या का जन्म हो, पाप ग्रह हो, सूर्य और चंद्रमा पास में ही बैठे हुए हो, एक दूसरे की राशि में बैठे हुए हो, चतुर्थ पंचम में या साथ में बैठे हुए, तो यह राजयोग बहुत अच्छा होगा। और कौन कौन से शुभ देते हैं? जैसे तो सूर्य और शुक्र, क्योंकि सूर्य पंचम भाव का स्वामी है और शुक्र सप्तम भाव का स्वामी है, पर यह योग दूषित हो गया, क्योंकि शुक्र सर्वप्रथम तो मारक भाव का स्वामी है, दो द्वितीय भाव व सप्तम भाव का स्वामी है शुक्र, तो मारक हो गया। और ऊपर से केंद्राधिपत्य दोषस्तु बलवान गुरु शुक्रयोः मारकत्वेपि च तयोर्मारक स्थान संस्थिति, यह केंद्राधिपत्य होने से इसको दोष मिल जाता है और, और साथ में मारकेश होने से यह शुक्र दूषित हो गया। इसलिए सूर्य व शुक्र का दोष होने से यह योग तो पर निकृष्ट सदोष है, परंतु सूर्य दूषित नहीं है। हाँ, एक दोष युक्त होने से राजयोग सफल हो जाता है। दोष युक्ता वपि स्वयं संबंध मात्रात् बलिनो भवेताम योग कारको। शुक्र दूषित है, सूर्य नहीं है, तो यह भी किंचित तो फल देगा ही देगा। वैसे ही सूर्य और शनि, इन दोनों का योग अगर हो तो यह तो कभी भी फल नहीं दे पाएंगे। न योगन लभते नर धर्म कर्मादिनेतारो रंध्र लाभाधिपो यदि तयो संबंध मात्रेण न योगन लभते नर, यह फल नहीं देगा सूर्य और शनि। अब मंगल और गुरु, यह बहुत अच्छा राजयोग है। मंगल और गुरु, गुरु यहाँ पर भाग्य से और यहाँ पर मंगल लग्ने से, तो यह राजयोग अति उत्तम राजयोग है। अष्टम भाव का स्वामी है मंगल। कहा है पाराशर जी ने, बुधस्तदनुचंद की स एव शुभ संधाता लग्नाधीशो पिचेत स्वयं। अगर रंध्र का स्वामी अगर स्वयं लग्नेश है तो वह दोष मुक्त हो जाता है। इसलिए मंगल यहाँ पर राजयोग कारक है। गुरु द्वादशेश है, द्वादशेश के लिए कहा ही है, लग्नाद वे द्वितीयेशौ परेशां साहचर्यतः स्थानांतरानुगुण्येन भवतः फलदायकौ, कि अपनी दूसरी राशि का ज़्यादा शुभत्व रहता है उस ग्रह में अगर कोई द्वादशेश हो तो, और यह भी राजयोग कारक है। चंद्र और गुरु, यदि चंद्रमा पूर्ण हो, शुक्ल पक्ष का हो, चतुर्थस्थान का स्वामी होने के कारण राजयोग करता है। पूर्ण चंद्र होने से शुभ माना गया है, परंतु इस ग्रंथ के नियमों के अनुसार केंद्रीय से यदि शुभ ग्रह हो तो अशुभ होता है, इसलिए यह योग सदोष होगा।
अगर क्षीण हो सूर्य के पास में हो तो गुरु के द्वादशेश होने से तो उसका दोष नष्ट करता ही है, परंतु वह योग कारक हो जाता है चंद्रमा। तो यहाँ पर हम देख रहे थे मेष लग्न के शुभाशुभ योग। शुभ योग कौन कौन से हुए आपको वापस एक बार बता देना चाहता हूँ। सूर्य पंचम स्थान का अर्थात त्रिकोण स्थान का अधिपति होने होकर यदि स्वग्रह में हो तो श्लोक के अनुसार शुभ होकर शुभ फल देने वाला है, क्योंकि सर्वे त्रिकोण नेतारो ग्रह शुभ फल प्रदा, पाराशर जी के श्लोक है ये। हम्म? और गुरु त्रिकोण का स्वामी है, वह भी स्वग्रही हो तो बहुत अच्छा फल दे देगा। चंद्रमा विशेषतः क्षीण चंद्रमा केंद्राधिपति होने के कारण वह भी कम दूषित अच्छा फल देगा। क्षीण चंद्रमा अल्प दूषित होता है और शुभ माना गया है मेष लग्न में, क्योंकि अच्छा माना गया उसको, वह शुभ फल देने वाला होता है। मंगल अष्टम स्थान का स्वामी होकर भी लग्नेश भी होता है। स एव शुभ संधाता लग्नाधीशोपि चेत स्वयं का ही है, तो वह भी इस मेष लग्न में शुभ फल देता है। अशुभ फल कौन कौन से देते हैं अब यह भी दिखा देते हैं। शनि दसम स्थान का अधिपति होने से पाप ग्रह है, यह तो शुभ हुआ, पर एकादश स्थान का अधिपति होने के कारण पतयः त्रिषडायानाम यदि पाप फल प्रदा, त्रिषडाय एकादश भाव का स्वामी होने से वह शुभ हो गया। बाद में पाराशर जी ने कहा भी है, धर्म कर्माधिनेतारो रंध्र लाभाधिपो यदि तयो संबंध मात्रेण न योगं लभते नर। तो ऐसा शनि योग कारक नहीं है, यह त्रिषढ़ायपति हो गया, जिसमें भी प्रबल एकादश भाव का स्वामी होने से यह योग कारक नहीं रहा। बुध यहाँ पर क्या करता है, बुध तृतीय और षष्ठ भाव का स्वामी है, तो यह पतया त्रिषडायानाम तीन और छह के स्वामी होते हैं, ये तो शुभ फल हो गया और मारक हो गया इस कुंडली में। शुक्र भी मारक स्थानों का स्वामी है अधिपति होने के कारण, और केंद्र का स्वामी होने के कारण केंद्राधिपत्य दोष मारकत्व भी अपि मारकत्व भी उसमें आ गया, तो विशेष ज्यादा कर मृत्यु कारक हो गया यह ग्रह शुक्र, तो यह भी राजयोग कारक नहीं है। गुरु द्वादश स्थान का अधिपति होकर नवम स्थान त्रिकोण का भी अधिपति है, वह यदि दसम और एकादश स्थान के स्वामी शनि से सहस्थानाधिपत्य योग करे तो वह पाप ग्रह ही माना जाएगा और इनका योग शुभ फल देने वाला नहीं होगा। तो गुरु और शनि का योग निष्फल हो जाता है, गुरु और शुक्र का योग निष्फल हो जाता है। अगर शनि गुरु का योग क्योंकि पाराशर जी ने अपने पाराशरी के लास्ट में कहा है, इकतालीस श्लोक में, बयालीस श्लोक में कहा है, लग्न कर्मादि नेतारो वन्योन्याश्रय राजयोग विधि प्रोक्त विख्यात विजयी भवेत्। पर यह योग यहाँ पर लागू नहीं होगा कि लग्न कर्म के अधिपति एक दूसरे की राशि में हो ऐसे, किंतु शनि का यह शनि यहाँ पर दूषित हो जाता है, तो यहाँ पर यह शुभ फल नहीं देंगे, अशुभ फल ही देंगे। तो हम अगले वीडियो में वृषभ लग्न के लिए बनाएंगे। फिर एक बार आप मेरे साथ इन श्लोकों का वाचन करें। मंद सौम्य सिता पापा शुभौ गुरुदिवाकरौ न शुभं योगमात्रेण प्रभवेच्छनिजीवयोः। परतन्त्रेण जीवस्य पापत्वमपि सिद्ध्यति कवि साक्षान्निहन्ता स्यान् मारकत्वेन लक्षितः। मन्दादयो निहन्तारो भवेयः पापिनो गृहा शुभाशुभफलान्येवं ज्ञातव्यानि क्रियोद्भवैः।